लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए यश्राज फिल्म्स अपनी स्थापना से लेकर अब तक के 50 साल में कुल 70 फिल्में बना चुका है और इस दरम्यान सिर्फ दो मौके ऐसे आए जब यश्राज फिल्मस ने एक साल में पांच या उस से ज़्यादा फिल्में रिलीज की साल 2008 और साल 2014 के बाद ये मौका इस साल फिर बन रहा है इस साल यश्राज फिल्मस दो नई हीरोईने भी बड़े परदे पर पेश कर रहा है पूर्व विश्व सुंदरी मानुशी चिलर के अलावा इन दिनों यश्राज की दूसरी हीरोईन शर्वरी वाग की भी हर तरफ चर्चा है यश्राज फिल्मस साल 2020 में 6 फिल्में रिलीज करने की तैयारी में है इसकी शुरुआत इसी महीने संदीप और पिंकी फरार से होगी इसके बाद जो फिल्में इस साल रिलीज की कतार में हैं उन में शामिल हैं बंटी और बबलीडो, शमशेरा, प्रित्वी राज और जहेज भाई जोरदार फिल्म प्रित्वी राज की संग्योगिता यानी मानुशी चिलर के बाद इस बार अमर उजाला की बात चीत हुई अबू धाबी से अपनी पहली फिल्म की शूटिंग से लौटी शर्वरी बताती हैं किसी फीजर फिल्म के लिए मेरा पहला आउट अडोर था और अबू धाबी में शूटिंग के दौरान मैंने काफी अच्छा समय व्यतीत किया मैं चाहती हूँ कि अपने चाहने वालों को मैं इन पूपसूरत लोकेशन्स पर शूट की गई फिल्म की ठगी के सी कवेंस के बारे में कुछ बता सकूँ लेकिन मैं ऐसा कर नहीं सकती इसका राज़ तो फिल्म में ही खुलेगा लेकिन ये शूटिंग मेरे जीवन के यादगार लम्हों में शुमार हो चुकी है शरवरी वाग को यश्राट फिल्म सकी टालेंट टीम ने दो साल पहले खोजा और फिर शुरू हुई उनकी लगातार चलने वाली ट्रेनिंग चो बीस महीने यश्राट फिल्म सकी टीम की देख रेख में दिन प्रती दिन निखरती रही शरवरी कहती है बंटी और बबली दो की शुटिंग भी मेरे लिए हर दिन एक नई सीख रही है मैं भागेशाली हूँ कि मुझे सैप हली खान और रानी मुखर जी जैसे सीनियर कलाकारों के साथ स्क्रीन साज़ा करने का मौका मिल रहा है सिद्धान और मैं नए बंटी और बबली की भूमिका का पूरी तरह से आनंद ले रहे हैं हमने शुटिंग के दोरान एक साथ तमाम मजेदार पल बिताए हैं हर दिन से इट पर हसी के ठहा के गूंचते रहे